हेलो दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका अपने YouTube channel civil civil engineering and all में। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ यूनिट वेट्स, यानी कि किसी भी
लालटेन
मटेरियल का यूनिट वेट पर एम क्यूब कितना है।
बारह
दोस्तों, ये वीडियो भी बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत ज़रूरी, वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो है for civil engineer fresher and experience holder also. दोस्तों तो वीडियो को वीडियो को पूरा देखें और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। दोस्तों, ये मेरा थर्ड पार्ट है, जो मैं दो पार्ट आपको पिछली वीडियोस बना चुका हूँ। बेसिक नॉलेज का ये थर्ड पार्ट है। तो इसमें आते हैं हम दोस्तों कंक्रीट वेट। कंक्रीट का जो वेट होता है फ्रेंड्स, तो वो उसका जो होता है एक एम क्यूब में
तथा
ट्वेंटी फोर हंड्रेड से लेकर twenty five hundred K G per M cube होता है, ठीक।
रही किताब अब के पास
और इसी हिसाब से ब्रिक्स का दोस्तों, ब्रिक्स का वन नाइन डबल ज़ीरो से लेकर two one double zero K G per M cube होता है, ठीक है फ्रेंड्स।
पंचम की इब्तिदा
और इसके हमारा सॉइल, सॉइल का जो है फ्रेंड्स होता है six hundred sixteen hundred K G per M cube. And crushed aggregate का होता है friends twenty three hundred K G per M cube. दोस्तों, मैं इसके आगे जाकर आपको वीडियो को रोकूंगा, जिससे आप आराम से स्क्रीनशॉट इसका ले लें, जिससे कि आगे आपको हेल्प हो। इसमें फाइन एग्रीगेट यानी कर्स एग्रीगेट हमारा दोस्तों वो कहलाता है आपका रोड़ी, और जो फाइन एग्रीगेट है वो हमारा सैंड होता है, यानी बालू, कोर सैंड, ठीक है फ्रेंड। तो उसका जो है two three five zero K G per M cube होता है। एंड सीमेंट का, सीमेंट का जो है पर एम क्यूब में दोस्तों fourteen four zero K G per M cube होता है, यानी चौदह सौ चालीस के जी पर एम क्यूब, ठीक है दोस्तों। अब इसमें आते हैं स्टील का दोस्तों। स्टील का क्या होता है अठहत्तर सौ पचास के जी पर एम क्यूब, ठीक है दोस्तों। एंड स्टोन मेसनरी यानी कि जो ब्रिक, उसका जो स्टोन का जो मेसनरी होती है, ब्रिक वर्क जो, सॉरी स्टोन वर्क जो होता है मोर्टर के साथ, उसका वेट होता है दोस्तों तेईस सौ K G per M cube. And cement mortar जो होता है, सीमेंट मोर्टर, सीमेंट का मसाला जो होता है दोस्तों, उसका होता है इक्कीस सौ के जी पर एम क्यूब, ठीक है दोस्तों। यानी कि जो हमारा एक था सीमेंट का सिर्फ, ठीक, ये सीमेंट मसाले का है मोर्टर का। एंड वाटर का दोस्तों होता है एक हज़ार के जी पर एम क्यूब,
इसके मुताबिक दोनों को अलग अलग।
ठीक है।
अब आता है दोस्तों डेंसिटी ऑफ सैंड, यानी कि वो ड्राई सैंड था हमारा, ऊपर जो हमने निकाला था सैंड का वो ड्राई सैंड था। अब आता है हमारा वेट सैंड, उसका दोस्तों होता है 1760 से लेकर 2000 के जी पर एम क्यूब। ठीक है फ्रेंड। अब जो हमारा फ्लाई ऐश का होता है, फ्लाई ऐश का दोस्तों होता है साढ़े सात सौ के जी पर एम क्यूब।
मामले
ठीक, ये हम डेंसिटी बता रहे हैं सभी की।
मशहूर बार
और एसफॉल्ट, एसफॉल्ट का दोस्तों होता है बाईस सौ पचास के जी पर एम क्यूब। एंड पेट्रोल, पेट्रोल का होता है सात सौ उन्नीस पॉइंट सेवन के जी पर एम क्यूब।
मशहूर इंजॉय।
ठीक है फ्रेंड्स। एंड इसका होता है प्लास्टिक का 1.0 ग्राम, ठीक है, ग्राम, वो केजी में चल रहा था ये, 1 ग्राम पंस पर सेंटीमीटर क्यूब, यानी वो एम मीटर क्यूब में था, ये सेंटीमीटर क्यूब में आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखें क्योंकि इसमें कंफ्यूज ना हो जाए कि कहाँ एम क्यूब है कहाँ क्या है। और मैं ये आपके लिए वीडियो का पूरा वो देता हूँ, जिससे आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें। ठीक है दोस्तों। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ठीक है फ्रेंड्स, और अगर इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आपको करना है तो कमेंट बॉक्स में प्लीज़ मुझे क्वेश्चन करें, मैं उसका जवाब दूंगा और उससे रिलेटेड वीडियोस में आगे बनाऊंगा। ठीक है, ओके।